जय हिंद, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Amrit Academy पे। हम लोग CTET Paper 2 का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो कि साइंस का है उसको कवर कर रहे थे। आज उसी सीरीज़ का अपना बारहवां दिन है। हमने लगभग ग्यारह दिन में 10 से 15 क्वेश्चन के अप्रॉक्स में डेली प्रैक्टिस किया है प्रीवियस ईयर का। आज अपना बारहवां दिन है। इसमें भी हमने बहुत ही बेहतरीन 20 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लिए हैं जिनको विद कॉन्सेप्ट हम लोग समझेंगे। ठीक है, अगर आप लोग चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ठीक है, आ जाइए आज की क्लास को हम शुरू करते हैं। जैसे ही हमारी क्लास ख़त्म हो जाती है फटाफट से हम लोग फिर अपना मैथ का प्रैक्टिस जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है उनको स्टार्ट कर लेंगे। ठीक है, तो आ जाइए आज की क्लास को हम लोग शुरू करते हैं। ठीक है, देखिए आपकी स्क्रीन पे पहला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से, एक सेकेंड एक सेकेंड बस, ठीक है, ये पेन थोड़ा सा कभी कभी प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं, एक सेकेंड रुक जाइए। हाँ ठीक है, देखिए कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा समुच्चय अम्लों क्षारकों के प्राकृतिक सूचक को दर्शाता है। इसमें से कौन सा ऐसा है, ये चार ऑप्शन आपके सामने दे रखे हैं, इनमें से ऐसा कौन सा ग्रुप है जो नेचुरल संकेतक को बताता है, सूचकांक को। मैंने एसिड और बेस वाले चैप्टर में एक पूरी सीरीज बनवा रखी है, उसमें जो कौन से नेचुरल है कौन से कृत्रिम है। ठीक है, तो फिलहाल इसका जो आंसर होगा, इसमें पूछा है कि निम्नलिखित में से समुच्चयों में से अम्लों और क्षारकों के प्रतीकों को कौन दर्शाता है। तो देखिए प्राकृतिक में अगर देखा जाए तो एक जो लिटमस होता है ये हमारा शैवाल से पाया जाता है वो, और हल्दी, हल्दी जो हम लोग खाते हैं टर्मरिक, ठीक है, ये दोनों क्या है, प्राकृतिक है। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का जो आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन हो जाएगा। बाकी फिनोप्थिलिन, इसमें देखिए फिनोप्थिलिन जो है प्राकृतिक नहीं होता है, इसमें मिथाइल ऑरेंज नहीं होता है, इसमें क्या है फिनोप्थिलिन नहीं होता है। ठीक है, अब आ जाते हैं अपने अगले क्वेश्चन पे। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन दे रखा है, इसको ध्यान से पढ़ना है आपको। इसमें कह रहा है कि ए, आजकल इस तरह के क्वेश्चन काफ़ी ट्रेंडिंग में है। इसमें कह रहा है कि ए ऑक्सीजन और पानी से अभिक्रिया कर एक यौगिक बी का निर्माण करता है। कोई पदार्थ है ए, ठीक है, वो ऑक्सीजन और पानी से क्रिया करके एक यौगिक बनाता है, बी का निर्माण करता है। यह यौगिक सी लिटमस को डी में परिवर्तित करता है और ई गैस प्रवाहित करके करने पर दूधिया हो जाता है। ठीक है ना, तो अब इसमें से पूछ रहा है कि ए बी सी डी का क्रम क्या होगा, इसमें से ए बी सी डी क्या होंगे। ठीक है, अब ये क्वेश्चन थोड़ा सही से एडजस्ट हो गया। ठीक है, देखिए एक क्वेश्चन क्या कह रहा है, ए ऑक्सीजन और पानी से अभिक्रिया करके यौगिक बी बनाता है। ठीक है, तो देखिए अब इसमें से ए क्या हो सकता है कि जो यौगिक बी बनाए और वो फिर क्या कह रहा है, यह यौगिक सी का लिटमस को डी में परिवर्तित कर देता है। पहले तो ऑक्सीजन से क्रिया कराना है। अच्छा एक चीज़ यहाँ पे ध्यान रखिए, ये जो लास्ट में दे रखा है ई गैस प्रवाहित करने पर दूधिया हो जाता है, तो दूधिया जानते हो ना, कैल्शियम की कंडीशन पे आती है। तो पहले तो ये मैग्नीशियम वाले कट जाएंगे आपके, ठीक है ना, सॉरी, तो कैल्शियम का दो ऑप्शन बचा यहाँ पे और यहाँ पे। अब हम लोग कैल्शियम पे देखेंगे। ए अगर हमने कैल्शियम ले लिया, देखिए सी ए कैल्शियम हो गया ए हमारा, ऑक्सीजन और पानी से पहले ऑक्सीजन से इसकी क्रिया करवा दी है हम लोग O2 से, तो क्या बना जाएगा, कैल्शियम ऑक्साइड CaO2, ठीक है ना, ये बन गया। अब इसका जो रिएक्शन कराया गया है वो किससे कराया गया है, वाटर से। CaO2 को फिर जब रिएक्शन कराया गया किससे, H2O से, तो ये बनाता है CaOH का होल ट्वाइस, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बना देता है, ठीक है, ठीक है, ये कैल्शियम का हाइड्रोक्साइड बना देता है। ओके, यहाँ तक चीजें समझ में आ गए। तो ये बी क्या बन गया हमारा, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है। ए क्या लिया हमने, कैल्शियम हो गया, तो ये ए को बताता है। बी क्या हो गया, कैल्शियम का हाइड्रोक्साइड। जैसा जैसा बोला है वैसा हम करते जा रहे हैं। कैल्शियम को ऑक्सीजन से रिएक्शन कराओगे तो कैल्शियम का ऑक्साइड बनेगा, फिर उसका रिएक्शन वाटर से कराओगे तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बनेगा, ठीक है। तो ये बन गया। अब ये कह रहा है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड एक क्षार होता है, ठीक है, ये बात आप लोगों को पता होनी चाहिए कि धातुओं के क्षार होते हैं, OH लगने से ये क्षार को रिप्रेजेंट करता है। और हमने आपको बता रखा था कि क्षार जो होते हैं वो किस तरह से बिहेव करते हैं, नीले लिटमस को लाल कर देते हैं, ठीक है ना। एक सेकेंड, यही है ना, कैल्शियम का हाइड्रोक्साइड है, सॉरी सॉरी ये कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है, ठीक है। तो ये लाल, सॉरी हाँ, नीले लिटमस को लाल कर देगा और ये कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है तो ये नीले लिटमस को लाल करेगा, तो सी आपका क्या हो जाएगा, नीला, सी हो गया आपका नीला, और डी क्या हो जाएगा आपका, लाल हो जाएगा, ठीक है ना। एक सेकंड, ये पेन थोड़ा थोड़ा प्रॉब्लम कर देता है कभी कभी, सॉरी, बस एक सेकंड का टाइम दीजिए, हाँ ठीक है ना। तो डी आपका क्या हो जाएगा, हाँ तो डी डी आपका क्या हो गया, लाल हो गया। और ई क्या हो जाएगा, जब ये रिएक्शन के बाद कौन सी गैस निकलती है, तो CO2 gas निकलती है, कार्बन डाइऑक्साइड, तो ई आपका कार्बन डाइऑक्साइड बन जाएगा। ये सारे क्रियाकलाप जो पूरा हो रहे हैं डी ऑप्शन में बिल्कुल पूरा हो रहा है। देखिए यहाँ पे ए को कैल्शियम लिया है और यहाँ पे देखिए कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, और यहाँ पे देखिए रेड हो गया, ठीक है। यहाँ तक चीजें समझ में आ गई होंगी आप लोगों को। ओके, अब आ जाते हैं अपने अगले क्वेश्चंस पे।
देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, इसमें कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। इसमें से हमें ट्रू पता करना है। पहला कह रहा है सभी धमनियां ऑक्सीजन समृद्ध रक्त वहन करती हैं, तो ये गलत है। सभी नहीं, फुफ्फुस धमनी जो होता है ऑक्सीजन रहित मतलब इम्प्योर ऑक्सीजन को, ब्लड को ले जाने का काम करती है, तो ये गलत हो गया। दूसरा कह रहा है सभी सिराएं विऑक्सीकृत रक्त करती हैं, ये भी गलत है। एक फुफ्फुस जो होते हैं अपवाद होते हैं, ठीक है, तो ये भी कट गया। कह रहा है फुफ्फुस धमनी हृदय से फुफ्फुस मतलब फेफड़े तक रक्त वहन करती, ये बिल्कुल आपका सही हो जाएगा। जो हमारी फुफ्फुस धमनी होती है जिसको कि पल्मोनरी आर्टरीज बोलते हैं, वो ब्लड को कहाँ से कहाँ ले जाती है, हार्ट से लंग्स में ले जाती है प्योरीफाई के लिए, ठीक है, तो ये सी ऑप्शन इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाता है। अब आ जाइए अगले क्वेश्चन पे अपने, ये भी एक बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन दे रखा है। इसमें कह रहा है लोहे का संक्षारण मतलब रस्टिंग ऑफ आयरन की बात कर रहा है। लोहे पे जो रस्ट कैसे लगती है, संक्षारण इसका कैसे होता है, इसकी क्रियाओं के बारे में पूछा है। पहला ऑप्शन दे रखा है एक भौतिक एवं उत्क्रमणीय परिवर्तन वाली क्रिया होती है। पहली बात तो जो लोहे में जंग लगना एक रासायनिक अभिक्रिया है, तो भौतिक वाला ऑप्शन तो ऐसे ही कट गया, ठीक है ना, ये भी कट गया आपका भौतिक वाला। रासायनिक देखेंगे। और दूसरी बात कि ये वापस नहीं आ सकता, जो रासायनिक अभिक्रियाएं होती हैं वो कभी भी रिवर्सिबल नहीं होती है, वापस आप प्राप्त नहीं कर सकते। जैसे खाना अगर पक गया है तो आप उसको वापस से आटा नहीं बना सकते, मतलब कच्चा खाना नहीं बना सकते हैं, तो वो रिएक्शन होता है। तो इसमें कह रहा है एक रासायनिक एवं उत्क्रमणीय, तो उत्क्रमणीय नहीं होती है, नॉन रिवर्सिबल होती है, इरिवर्सिबल बोलते हैं, तो सी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। एक रासायनिक परिवर्तन होता है और अनुत्क्रमणीय होता है। कौन सी अभिक्रिया? लोहे में जंग लगना, ठीक है, इसे रेडॉक्स भी बोला जाता है, रेडॉक्स रिएक्शन भी बोलते हैं। किसको? लोहे में जंग लगने को, ठीक है ना, क्योंकि यहाँ पे ऑक्सीडेशन और अपचयन दोनों होता है नमी की उपस्थिति में। यहाँ तक हो गया। अब आ जाते हैं हम अगला अपना क्वेश्चन देख लेते हैं। इसमें कह रहा है निम्नलिखित में से मरुस्थलीय पौधों के कौन से अभिलक्षणिक अनुकूलन लक्षण नहीं है। ध्यान दीजिएगा, इसमें से मरुस्थलीय पौधों का अनुकूलन के बारे में कह रहा है कि कौन उससे रिलेटेड विचार इसमें से नहीं है। तो देखिए मैं आपको एक बार बता देता हूँ मरुस्थलीय पौधे कैसे होते हैं। देखिए मरुस्थल में क्या होता है, वाटर लेवल बहुत नीचे होता है, जिसकी वजह से पौधों की जो जड़ें होती है बहुत नीचे तक जाती हैं। एक तो ये रख, रख, याद रखोगे कि लंबी जड़ें होती हैं। दूसरी बात आप लोग क्या याद रखेंगे कि इनके जो पत्ते पत्तियां होती हैं वो कांटे नुमा हो जाती है, सुकुड़ करके बारीक होकर के कांटे जैसी हो जाती है। क्यों? क्योंकि अगर पत्तियां चौड़ी होंगी तो वाष्पोत्सर्जन ज़्यादा करेंगी तो पानी ज़्यादा नुकसान होगा, ठीक है। तो ये दो इनके विशेष गुण होते हैं। तो पहला इन्होंने क्या बोला है कि गहरी बेधती जड़ें हैं, तो ये सही है, तो ये आंसर में नहीं आएगा आपका, ठीक है ना, क्योंकि इसने पूछा है कौन सा लक्षण नहीं है, तो ये लक्षण होते हैं मरुस्थली पौधों के। दूसरा क्या कह रहा है, गुद्देदार तना होता है, ठीक है, ये भी होता है, तो ये भी आंसर नहीं होगा। अगला कह रहा है लीव्स विथ वैक्सी मोम मोम की परत का पर्ण होते हैं? नहीं, मोम जैसे पर्ण का परत नहीं होते, बल्कि कांटे नुमा होते हैं। ये गलत है, तो ये आंसर में आपका आएगा। अगला कह रहा है ढलाव टहनियाँ होती है, नहीं ढलाव नहीं होती है, कांटे जैसी सीधी ऐसे खड़ी होती हैं, ठीक है ना। तो ये आपका आंसर आ जाएगा, क्योंकि ये दोनों गलत हैं तो यही आंसर बनेंगे। तो देखिए सी और डी किस ऑप्शन में आ रहे हैं, पहले ही ऑप्शन में आपके दे रखा है सी और डी, ठीक है, तो ये आपके आंसर हो जाएंगे। आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आई होप क्वेश्चन आप लोगों को पसंद आ रहे होंगे। शुरुआत में थोड़ा पेन को लेकर के दिक्कत हो गई है, आराम से आप लोग ध्यान से देखते रहिए क्वेश्चन को, सब समझ में आएगा। अब इसमें कह रहे हैं निम्नलिखित में से कौन सा समुच्चय अम्लों क्षारकों के प्राकृतिक सूचकों को दर्शाता है। ये क्वेश्चन तो हमने कर रखा है, ये रिपीट हो गया आई थिंक, इसका लिटमस और हल्दी हो जाएगा, कोई बात नहीं है। अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। ये देखिए एक बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन दे रखा है आप लोगों को, ठीक है। इसमें देखिए कह रहा है कि ऑक्सीजन और पानी से अभिक्रिया कर एक यौगिक बी का निर्माण करता है। ए कोई है तत्व है जो कि ऑक्सीजन, पहले ऑक्सीजन से क्रिया करता है, अभिक्रिया करके बी बनाता है यौगिक ऑक्सीजन और पानी से, ठीक है, निर्माण करता है। यह यौगिक सी लिटमस को डी में परिवर्तित कर देता है, ठीक है ना। तो ये चीज हो गई। अब इसको देखते हैं इसमें क्या हो सकता है, और परिवर्तित कर देता है ई गैस, ये भी रिपीट हुआ है क्या क्वेश्चन, एक सेकंड, हाँ ये सेम क्वेश्चन रिपीट हो गया, सॉरी फॉर दैट. ये इसका ऑप्शन तो डी अभी हम लोगों ने डिस्कस किया है। अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं अपने, वो क्वेश्चंस लगाने में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो गई है, ठीक है। इसमें आ जाइए, ये बढ़िया क्वेश्चन है, ये इंपॉर्टेंट है, ऐसे क्वेश्चन पूछे भी जाते हैं। इसमें देखिए क्या कह रहा है, किसी पिन छिद्र कैमरे द्वारा बना प्रतिबिंब वास्तविक होता है, इस तथ्य के निम्न में से प्रकाश के किस गुणधर्म के सर्वश्रेष्ठ व्याख्या होती है। मैंने पिन होल कैमरे के बारे में पूरा डिटेल पूरा चैप्टर पढ़ा रखा है एनसीईआरटी का, वो आप लोग जाके देख सकते हैं। जो पिन होल कैमरा होता है ये वर्क करता है प्रकाश के स्ट्रेट लाइन गमन पे, कि प्रकाश जो होता है सीधी रेखा में ट्रेवल करता है, ये उसी बेस पे कंसेप्ट होता है हमारा, ठीक है ना। किस पे बेस होता है, सीधी रेखा में गमन करता है। तो देखिए light travel in straight line इसी पे बेस्ड होता है, तो ए ऑप्शन बिल्कुल आपका करेक्ट हो जाता है, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। देखिए इसमें क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा पौधों में नाइट्रोजन स्थिरीकरण की परिघटना का सही वर्णन है। देखिए नाइट्रोजन स्थिरीकरण क्या होता है ये मैं बता देता हूँ। देखिए पौधे क्या होते हैं, नाइट्रोजन लेते हैं अपने जड़ों के माध्यम से, लेकिन वो क्या है कि हंड्रेड परसेंट जैसे नाइट्रोजन अवेलेबल है उसमें उस फॉर्म में नहीं लेते हैं, बल्कि नाइट्रोजन को उसके ऑक्साइडों के फॉर्म में लेने का काम करते हैं जो पौधे होते हैं। पौधों को नाइट्रोजन बहुत जरूरी होता है, तो वायुमंडलीय नाइट्रोजन को वायुमंडलीय नाइट्रोजन को उनके ऑक्सी सॉरी ऑक्साइडों के घटक में परिवर्तन करने की क्रिया को ही बोला जाता है, क्या है, नाइट्रिफिकेशन या नाइट्रोजनीकरण बोला जाता है, ठीक है ना। तो ये ऑप्शन हम देख लेते हैं क्या कह रहा है, परिघटना का वर्णन करता है। तो ये ऑप्शन डी में करेक्ट दे रखा है, वायुमंडलीय नाइट्रोजन का नाइट्रोजन के ऑक्साइडों में परिवर्तन ही कहलाता है क्या, नाइट्रोजनीकरण कहलाता है या सॉरी नाइट्रोजन स्थिरीकरण कहलाता है। I hope आप लोगों को ये बात समझ में आ गई होगी कैसे, क्योंकि पौधे जो होते हैं नेचुरल में जो नेचर में प्रेजेंट नाइट्रोजन है उसको डायरेक्ट नहीं ग्रहण कर पाते हैं, ठीक है। तो ये हो जाता है नाइट्रोजनीकरण का। अगला क्वेश्चन पे आ जाते हैं हम लोग। अच्छा ये देखिए बहुत ही प्यारा बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दे रखा है और ये ऐसे क्वेश्चन बच्चे बहुत बार गलत भी करते हैं। इसमें देखिए क्या कह रहा है, दूधिया मैग्नीशियम ले, लेना अम्लीयता का एक प्रभावशाली उपचार है, ठीक है। इस प्रक्रिया में होने वाली रासायनिक अभिक्रिया का उदाहरण है, ठीक है। इस प्रक्रिया में जो अभिक्रिया हो रही है वो कौन सी अभिक्रिया हो रही है उसके बारे में ये क्वेश्चन है, ठीक है। तो देखिए दूधिया मैग्नीशियम लेने से मतलब क्या है, taking milk milk of magnesium. Milk of magnesia देखा, जब हमारे पेट में एसिडिटी बन जाती है तो हम लोग क्या करते हैं, इनो पीते हैं। तो जो इनो होता है वही एक उसमें भी होता है मिल्क ऑफ मैग्नीशिया, ठीक है ना। तो मिल्क ऑफ मैग्नीशिया क्या करता है, हमारे पेट के अमाशय में जो एसिड HCl होता है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड, उससे रिएक्शन करके उसे सॉल्ट में कन्वर्ट कर देता है, जिससे हमारी जो एसिडिटी होती है वो ख़त्म हो जाती है, ठीक है। तो ये पूछ रहे हैं कि इन सारे रिएक्शंस में से कौन सी रिएक्शन होती है इसमें। तो देखिए मैग्नीशियम, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया क्या होता है, M G O H whole twice होता है, ठीक है। मैग्नीशियम का हाइड्रोक्साइड होता है, तो एम जी ओ एच का होल ट्वाइस होता है। जब ये क्रिया का रिएक्शन करता है किससे, आपके HCl से, टू एच सी एल से रिएक्शन करता है, तो ये बनाता है, क्या बनाता है, एक तो सॉल्ट बनाता है, देखिए M G C L two, M G C L two और प्लस क्या बनाता है, जल बनाता है, टू एच टू ओ बनाएगा। एक मिनट में पतली पेन ले लेता हूँ, ठीक है, टू यहाँ पे टू एच टू ओ बनाता है, ठीक है। तो क्या क्या बनाता है आप लोग समझ गए होंगे, यहाँ से हमने रब कर दिया, ठीक है, यहाँ पे लिख देता हूँ टू एच टू ओ। तो देखिए क्या क्या बना, मैग्नीशियम, जो मिल्क ऑफ मैग्नीशिया है ये मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड रिएक्शन किया एच सी एल से, क्या बनाया, मैग्नीशियम का क्लोराइड। ये मैग्नीशियम क्लोराइड एक क्या होता है, साल्ट होता है, नमक होता है। एक सेकेंड, ठीक है, ये नमक होता है और ये वाटर हो गया। तो पहली बात देखिए, मैग्नीशियम जो है इसके में से क्लोरीन को यहाँ से विस्थापित कर दिया, तो एक तो विस्थापन अभिक्रिया हुई और क्लोरीन जो है यहाँ पे जुड़ गया मैग्नीशियम को विस्थापित करके, दो विस्थापन हुए हैं, ठीक है ना। तो ये क्या हो गया, एक तो द्विविस्थापनी हो गया, समझ में आ रही है बातें। मैग्नीशियम ने विस्थापित किया क्लोरीन को, सॉरी हाइड्रोजन को विस्थापित किया और क्लोरीन को अपने साथ जोड़ लिया यहाँ पे। और यहाँ पे देखिए हाइड्रोजन जो है OH को विस्थापित करके अपने साथ जोड़ करके H2O बना लिया। ये बात समझ गए। तो दो बार विस्थापन हुआ है, एक मैग्नीशियम ने किया क्लोरीन को विस्थापित यहाँ से, और यहाँ से OH ने या हाइड्रोजन ने इसको विस्थापित कर दिया। तो पहली बात तो डबल डिस्प्लेसमेंट हो गई। दूसरा एक बात ये ध्यान रखो, एसिड, ये तो एसिड हो गया और ये हमारा बेस हो गया, ये बेस हो गया, ये एसिड हो गया। एसिड और बेस रिएक्शन करके ये देखिए सॉल्ट बना दिए MgCl2 और साथ में वाटर भी बना दिए, जल भी बना दिए। तो एसिड और बेस की रिएक्शन से वाटर प्लस जो सॉल्ट बनता है, इस रिएक्शन का क्या नाम होता है, उदासीनीकरण अभिक्रिया कहते हैं इसको, ठीक है ना, उदासीनीकरण, उदासीनीकरण, ठीक है। तो उदासीनीकरण में क्या होता है, एसिड और बेस आपस में रिएक्शन करके सॉल्ट प्लस वाटर बनाते हैं। तो यहाँ पे देखिए डबल डिस्प्लेसमेंट भी हो रहा है और साथ ही साथ क्या हो रहा है, उदासीनीकरण भी हो रहा है। तो ऐसा ऑप्शन देखिए, कह रहा है डबल डबल डिस्प्लेसमेंट ओनली, तो ये गलत हो गया। इसमें कह रहा है सिंगल डिस्प्लेसमेंट ओनली, ये भी गलत हो गया। इसमें कह रहा है both double displacement and neutralisation, द्विविस्थापन और उदासीनीकरण अभिक्रिया दोनों हो रही हैं, तो ये करेक्ट ऑप्शन आपका हो जाता है। आपने देख लिया, मैंने पूरा रिएक्शन करके आपको दिखा दिया, ठीक है। अब आ जाइए हम लोग अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए ये भी बहुत प्यारा सा क्वेश्चन है। इसमें क्या कह रहा है, ये इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर से क्वेश्चन है। इसमें कह रहा है यदि किसी तार की लंबाई और उसका अनुप्रस्थ परिच्छेद दुगना कर दिया जाए तो उस विद्युत प्रतिरोध पर क्या प्रभाव पड़ेगा। एक तो देखिए एक फार्मूला होता है विद्युत प्रतिरोध मतलब रेजिस्टेंस का, R is equal to rho L by A। ये क्या होता है, लेंथ ऑफ वायर होती है, काट का क्षेत्रफल होता है। जैसे ये अगर तार है तो इसका क्षेत्रफल होता है, ठीक है, ये हो गया। तो इसमें कह रहे हैं अगर दोनों को डबल कर दिया जाए तो आर पे क्या फर्क पड़ेगा। तो देखिए इसको भी दो से गुणा कर दो, इसको भी दो से, तो दो से दो कट जाएगा, तो फिर भी रो एल बाई ए ही रह जाएगा, तो आर पे कोई भी फर्क ही नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो प्रतिरोध अपरिवर्तित रहेगा, इसका डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाता है। तो ये फार्मूला आप लोग याद रखेंगे, R equal to rho L by A, ठीक है ना।
अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। देखिए ये भी बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन दिया है, थोड़ा सा परेशान किया है इसमें, कुछ खास अलग नहीं किया है। कह रहा है एक परिवार कार द्वारा सूरत से मुंबई की यात्रा करता है। देखिए यहाँ सूरत शहर है, ये मुंबई शहर है सपोज, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक यात्रा करता है। कह रहा है यात्रा के आरंभ में उनकी कार के पथ पथमापी का पाठ्यांक जो है पाँच हजार आठ सौ पाँच पाँच आठ एक बारह, ये पहले पाँच आठ एक बारह पढ़ रहा था किलोमीटर, और यात्रा के अंत में कितना हो गया था ये बढ़ करके छः नौ दो किलोमीटर, ठीक है, ये सारे किलोमीटर में है, ठीक है ना, हो गया था। यदि इस यात्रा को पूरा करने में उन्हें पाँच घंटे का पाँच घंटे बीस मिनट का समय लगता है, टाइम आपको कितना दे रखा है फाइव आवर प्लस ट्वेंटी मिनट, ठीक है ना, समय लगता है, तो औसत चाल पूछा है। अच्छा बताइए, जब गाड़ी स्टार्ट किए थे तो गाड़ी का मीटर ऑलरेडी 5812 किलोमीटर दिखा रहा था, जब सूरत से मुंबई पहुंच गए तो 6912 किलोमीटर हो गए, तो वो लोग टोटल दूरी कितने चले होंगे ये बताइए। दूरी क्या हो जाएगा, लास्ट वाला जो पाठ्यांक है और पहले वाला माइनस कर दीजिए, तो दो में से दो गया तो जीरो आ जाएगा। यहाँ से यहाँ मैं माइनस करके दिखा देता हूँ, देखिए 6902 माइनस कीजिए नीचे 5812, तो दो में से दो गया जीरो, नौ में से एक गया आठ, यहाँ दस में से आठ गया दो, तो 280, तो 280 किलोमीटर की दूरी जो है सूरत से मुंबई के बीच की है। ये बात समझ में आ गया। ये केवल रीडर था, तो रीडर में जहां से शुरू किए थे जहां पे एंड किए उनमें से माइनस करोगे तो हमें पता चल जाएगा कितनी दूरी चले हैं। अब टाइम इन्होंने दे रखा है पाँच घंटा बीस मिनट, तो टोटल अगर हम इनको आवर में करें तो पाँच घंटा प्लस बीस मिनट को अगर आवर में करोगे तो एक बट्टा तीन घंटा हो जाएगा, है ना, क्योंकि साठ का एक तिहाई तो है ये, एक बट्टा तीन हो जाएगा ये बीस मिनट, ठीक है ना, हाँ यही तो होगा ना, क्योंकि देखिए बीस बट्टा साठ, बीस तिहाई साठ, तो एक बट्टा तीन आ जाएगा। ये आवर में हो जाएगा, आप केवल घंटे घंटे में हो गया। इसको आप यहाँ से सॉल्व कर सकते हैं, पाँच तीन पंद्रह एक सोलह बटा तीन आप लिख सकते हैं, ये बात। अब एक चीज ये ध्यान रखिए, ये दूरी हो गया, ये समय हो गया, चाल क्या होता है, चाल बराबर क्या होता है, दूरी बटा समय होता है, डिस्टेंस अपान टाइम होता है। तो डिस्टेंस कितना हो गया आपका दो आठ जीरो, एक सेकेंड यहाँ पे पेन क्यों नहीं चलता यार, रुक जाइए, लेट्स सी देखते हैं क्या दिक्कत है। दो आठ जीरो हो गया और अपान समय आपका कितना बन जाएगा यहाँ पे, एक सेकंड, हाँ सोलह बटे तीन है समय, सोलह अपान में तीन है, ठीक है। तो देखिए जो सबसे नीचे होता है वो सबसे ऊपर चला जाता है, तो इसको फर्दर जब सॉल्व करोगे तो 280 जो सबसे नीचे होता है वो सबसे ऊपर जाता है, गुणा में तीन बटा में सोलह आ जाएगा। अब इसको काटिए, पहले किससे कट करोगे आप, तो दो से करके देखते हैं, दो अठे सोलह और चौदह बार में एक सौ चालीस चला जाएगा, और फिर दो से करते हैं, दो चौक के आठ, और फिर सत्तर बार में चला जाएगा, फिर दो से करते हैं दो बार में, और ये चला जाएगा पैंतीस बार में, ठीक है ना।
पैंतीस दूना सत्तर होता है। अब पैंतीस तिया कितना हो जाएगा, तीन पच्चे पंद्रह, पाँच कैरी लगा एक, तीन त्रिक नौ एक दस, एक सौ पाँच बटा दो, तो एक सौ पाँच बटा दो कितना हो जाएगा, सौ का आधा हो गया पचास और पाँच का आधा हो गया ढाई, तो पचास प्लस ढाई कितना हो गया, बावन point two sorry point five metre per hour, sorry kilometre per hour कितना हो जाएगा बावन। देखिए यहाँ पे कहाँ दे रखा है, बावन दशमलव पाँच किलोमीटर पर आवर, ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन, ठीक है। I hope आप लोगों को ये क्वेश्चन बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा, मैंने थोड़ा और ज़्यादा ही डिटेल में I think बता दिया, कोई बात नहीं है। देखिए अगले क्वेश्चन पे अब आ जाते हैं अपने। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है हमसे, कह रहा है नीचे दिए गए कथन को पढ़िए और सही विकल्प का चयन कीजिए। ये कथन दे रखा है, कथन क्या है आपका, कह रहा है आभासी प्रतिबिंब स्क्रीन पर प्राप्त नहीं किया जा सकता। आभासी प्रतिबिंब स्क्रीन पे नहीं प्राप्त किया जा सकता, बिल्कुल सही बात है, ठीक है ना। जो आभासी होते हैं, वर्चुअल इमेज होते हैं, उन्हें हम स्क्रीन पे नहीं देख सकते, ये बात तो सही हो गई, हमारा कथन जो है सही हो गया, ठीक है ना। दूसरा क्या कह रहा है, आर वन क्या कह रहा है, आभासी प्रतिबिंब उन बिंदुओं पर बनते हैं जहां से प्रकाश की किरणें आपतित होती प्रतीत होती हैं, तो ये बिल्कुल सही बात कह रखा है, ठीक है ना, आपतित होती प्रतीत होती हैं, इसीलिए ये स्क्रीन पे नहीं दिखती हैं, क्योंकि प्रतीत होने वाली चीजें केवल प्रतीत होती हैं, वास्तव में नहीं है, ये केवल आभास होता है, ठीक है। तो ये हो गया। अगला are to क्या कह रहा है, आभासी प्रतिबिंब सदैव सीधा होता है, ये भी सही है, आभासी प्रतिबिंब बिल्कुल सीधा होता है। तो ये इसके जो पहला वाला रीजन है ये इसकी व्याख्या भी कर रहा है, क्योंकि ये प्रतीत होता है, इसका मतलब ये आभासी है, तभी ये स्क्रीन पे नहीं बनाया जा सकता, प्राप्त किया जा सकता है। और are to इसका ट्रू है, तो ऐसा ऑप्शन देखते हैं, आर वन व are to दोनों सही है, लेकिन आर वन ए की व्याख्या करता है, ये सही ऑप्शन हो जाएगा, आर वन इसकी व्याख्या भी करता है, ठीक है ना। एक एक बार और आप लोगों ने चाहे स्पीड में भी सुन लेंगे इस क्वेश्चन को तो भी आपको सारी चीजें याद रहेंगी। अब देखिए ये कितना अच्छा क्वेश्चन दे रखा है बायो का, कह रहा है निषेचन के पश्चात युग्मनज नर प्राणी में विकसित होगा यदि, कह रहा है निषेचन जो होता है फर्टिलाइजेशन के बाद जो जाइगोट बनता है वो डेवलप होगा ह्यूमन में, कब कब होगा वो पूछ रहा है। अंडे में एक वाई गुणसूत्र हो, तो देखिए अंडे में पहली बात अंडे जो बनते हैं एक्स बनते हैं वो फीमेल में बनते हैं, वहाँ वाई गुणसूत्र ना होकर के एक्स गुणसूत्र होता है, ये तो कट गया आपका। अगला कह रहा है शुक्राणु में जो स्पर्म हैज वाई क्रोमोसोम्स, ये बिल्कुल सही कह रहा है, जो स्पर्म होता है उसमें वाई क्रोमोसोम्स पाए जाते हैं और वहीं पे जो एक्स होते हैं फीमेल के उसमें एक्स क्रोमोसोम्स पाए जाते हैं। आप लोगों ने बायो में ये पढ़ा होगा, एक्स एक्स अगर बनता है तो ये फीमेल को बेबी को जन्म देने का बात करता है, अगर एक्स वाई होता है तो ये मेल का होता है, क्योंकि वाई जो होता है वो मेल को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है ना। मेल में एक्स और वाई दोनों गुणसूत्र पाए जाते हैं। अब इसमें कह रहा है शुक्राणु में एक्स होता है, ये गलत हो गया, ये सारे गलत हो गए, इसका बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाता है, ठीक है।
अगले क्वेश्चन पे अपने आ जाते हैं। अब ये पूछ रहे हैं जंग लगने से लोहे की एक कील के भार पर क्या असर होता है। देखिए अगर कोई चीज किसी लोहे की छड़ हो या कील हो उस पर अगर जंग लगता है तो उसका भार जो होता है वो बढ़ जाता है। क्यों? क्योंकि वो इन्वायरमेंट से नमी और वाटर वगैरह सारी चीज़ें और डस्ट वगैरह अपने ऊपर ले लेता है, तो इसलिए इसका भार घट सॉरी बढ़ जाता है। ठीक है, तो ए ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं अपने, देखते हैं क्या कह रहा है। अच्छा देखिए इसमें क्या कह रहा है, एक तत्व X ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया करके एक ऑक्साइड बनाता है जिसका विलयन लाल लिटमस को नीला कर देता है। ठीक है, लाल को नीला कौन करेगा? पहली बात तो वो क्षार होगा। मैंने आपको आप लोगों को पढ़ा रखा है, बे ल न, बे फॉर बेस, लाल को नीला कर देता है। बेस जो है लाल लिटमस को नीला कर देता है। तो इसने बोला है देखिए विलयन को लाल लिटमस, विलयन जो है लाल लिटमस को नीला कर देता है। इसका मतलब जो भी ऑक्साइड बनेगा वो किस प्रकृति का हो, प्रवृत्ति का होगा, क्षारीय होगा। पहली बात तो आपको ये याद रखना है। तो निम्नलिखित में एक्स क्या हो सकता है? तो सल्फर, मैग्नीशियम, कार्बन और नाइट्रोजन। तो देखिए एक्स अभिक्रिया करके ऑक्सी ऑक्साइड बनाता है, ठीक है। तो देखिए मैग्नीशियम जो होता है Mg, मैग्नीशियम जो है ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करके ये क्षार बनाता है, ठीक है ना। एक्स ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया करके ऑक्साइड बनाता है, तो Mg, Mg और मैग्नीशियम ऑक्साइड हो गया। ये एक क्षार धातु है, क्षार है, तो ये क्या करेगा, इससे मतलब लाल लिटमस को नीले में कन्वर्ट कर देगा, ठीक है ना, रेड टू ब्लू कर देगा। ये बात आप लोग याद रखेंगे, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर बी ऑप्शन हो जाएगा। अगले पे आ जाते हैं अपने अगले क्वेश्चन पे, देखते हैं क्या कह रहा है। कह रहा है निम्नलिखित में से जीवों का वह युग्म पहचानिए जो विखंडन द्वारा प्रजनन करते हैं। For identify the pair of organism that produce by brain by fusion. देखिए क्या होता है, पौधों में जो जन्म बनते हैं और ह्यूमन में एक, एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी का जो बच्चे का निर्माण करते हैं वो कई तरीके से होते हैं, पौधों में कई तरीके से होते हैं। देखिए फ्यूजन होता है, बडिंग होता है, ये सारी चीज़ें होती है। अब फ्यूजन में क्या होता है मैं आप लोगों को थोड़ा सा एक्सप्लेन कर रहा हूँ। आई थिंक थोड़ी वीडियो आज की लॉन्ग हो सकती है क्योंकि मैं एक्सप्लेनेशन ज़्यादा कर रहा हूँ। इसमें क्या होता है, जैसे कोई अगर ये है, इसमें पहले एक रहेगा, फिर इस तरह से धीरे धीरे करके ये दो में बदलेगा, फिर ये पतला होते होते इस तरह से और पतला हो जाएगा, ये दूर हो जाएंगे। एक समय ऐसा आता है कि ये खींच करके यहाँ पे पतला होकर के ये दो अलग अलग डॉटर्स, मतलब दो अलग अलग बन जाते हैं इस तरह से, यहाँ एक बन जाएगा, एक यहाँ बन जाएगा, ये दो इसके बच्चे पैदा हो जाते हैं। तो देखिए इसे बोला जाता है फ्यूजन, ठीक है ना। फ्यूजन में क्या होता है, एक माद एक पेरेंट से वही टूट करके दो पेरेंट्स से बन जाता है। तो ये घटना जो होती है अमीबा और पैरामीशियम में देखने को मिलता है, ठीक है। तो इसका सी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। वहीं अगर ईस्ट और हाइड्रा की बात करें तो इसमें बडिंग होता है। बडिंग वगैरह मैंने सारे चैप्टर पूरा डिटेल में पढ़ा रखे हैं, वहाँ आप जाके पढ़ सकते हैं। इस तरह से अगर एक पेड़ है तो यहाँ पे एक गांठ निकलती है, एक बड जैसा, वो बाद में जा करके पौधे का रूप ले लेती है। तो वो सारा मैंने डिटेल में पढ़ा रखा है। यहाँ हम लोग क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे और क्वेश्चंस के लेवल तक के आपको एक्सप्लेनेशन करेंगे, ठीक है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक बार इसको सॉल्व करते हैं। इसमें देखिए क्या कह रहा है, दो धात्विक गेंदों ए व बी के अर्ध व्यास तीन अनुपात एक के अनुपात में है, ठीक है। दो बॉल है, ए है एक यहाँ पे है, ठीक है, और इनका घनत्व तो एक तीन के अनुपात में है। तो जो डेंसिटी दे रखा है ये दे रखा है एक अनुपात तीन में, वहीं पे रेडियस का जो अनुपात दे रखा है वो दे रखा है तीन अनुपात एक में। ये हो गया। अब हम आपको बताते हैं घनत्व तो क्या होता है। देखिए डेंसिटी जो होता है मास अपान वॉल्यूम होता है। डेंसिटी क्या होता है, मास अपान में आयतन या फिर वॉल्यूम जिसको बोलते हैं, ठीक है। तो अब मुझे बताइए, इसने डेंसिटी का अनुपात दे रखा है, मास आयतन का अनुपात दे रखा है, हमसे मास का अनुपात पूछ रहा है, ठीक है। तो आयतन हमारा क्या होता है, बॉल है ना, गेंदा है, तो गेंद का आयतन क्या होता है, चार बटा तीन पाई आर क्यूब, ठीक है ना। तो देखिए ये तो कांस्टेंट हो गया, तो जो हमारा घनत्व तो डिपेंड करेगा आयतन में वो रेडियस के क्यूब पे डिपेंड करेगा, ठीक है। तो ये mass density equal to mass upon आयतन है। तो यहाँ पे हम इसको बनाते हैं, दिखाते हैं आपको। तो डेंसिटी का अनुपात दे रखा है एक बटा तीन बराबर मास का अनुपात नहीं पता है, M one upon M two हम मान लेते हैं, होल डिवाइडेड बाई आयतन है। देखिए आयतन का अनुपात कितना दे रखा है, तीन अनुपात एक, तीन अनुपात एक है ना, ये रेडियस का अनुपात दे रखा है। क्वेश्चन देखिए अर्धव्यास लिखा ना, अर्धव्यास मतलब होता है रेडियस, व्यास का आधा ही रेडियस होती है, त्रिज्या होता है। तो तीन अनुपात एक दे रखा है, लेकिन ये तीन अनुपात एक नहीं होगा, क्यों? क्योंकि ये क्यूब पे डिपेंड करता है, तो इसका क्यूब हो जाएगा, इसका ये क्यूब हो जाएगा, ठीक है। तो फाइनली इसको आप क्या लिखोगे, एक अनुपात तीन, ये जो है इज इक्वल टू में हो जाएगा M one upon M two, और एक तो यहीं रह जाएगा, ये जो नीचे तीन की पावर तीन है, तीन त्रिक नौ त्रिक सत्ताईस, तो ये जो सत्ताईस बनेगा यहाँ आके मल्टीप्लाई हो जाएगा, इंटू ट्वेंटी सेवन हो जाएगा। अब इसको काटिए, तीन एकम तीन, तीन निम सत्ताईस, तो नाइन, ये आपका कितना आ गया, नाइन अपान में एक आ गया, ठीक है ना। तो कितना मास का जो अनुपात बन गया वो कितना बन गया, नौ अनुपात एक बन गया, बन गया ना नौ अनुपात एक, ये हो गया। ये फार्मूला आप लोग याद रखिएगा, density is equal to mass upon आयतन होता है। तो नौ अनुपात एक देखिए कहाँ दे रखा है, डी ऑप्शन में, ये करेक्ट आंसर हो जाता है आपका, ठीक है। आ जाते हैं अपने अगले क्वेश्चंस पे।
इसमें देखिए क्या कह रहा है, किसी सरल लोलक, ये पेंडुलम का क्वेश्चन है, के आवर्तकाल पर उसकी लंबाई चौगुनी करने पर, कर देने पर क्या प्रभाव पड़ेगा। सबसे पहले तो हमें ये पता होना चाहिए कि जो लोलक होता है उसका आवर्तकाल क्या होता है। तो T is equal to होता है आवर्तकाल लोलक का। लोलक देखिए ऐसे बनता है, ये इस तरह से लोलक होता है, ये पेंडुलम की घड़ी की तरह ऐसे चलता रहता है, ठीक है। T इक्वल टू होता है two pi under root L by G. L क्या होता है, रस्सी की लंबाई होती है, जी तो गुरुत्वाकर्षण होता है। इन्होंने क्या कहा है, अगर रस्सी की लंबाई को चार गुनी कर दी जाए तो इसके टाइम पीरियड पे क्या फर्क पड़ेगा। तो टी जो है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके, अंडर रूट एल के, तो टी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा। अगर एल को चार गुना कर दोगे तो चार का मतलब रूट चार हो गया, तो ये कितने बराबर आ गया, रूट में निकालोगे तो रूट से बाहर निकालोगे तो दो ही तो आएगा, तो ये टी जो हो जाएगा खुद का दो गुना हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये दो गुना हो जाएगा, बी ऑप्शन बिल्कुल आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाता है, ठीक है। आई होप आप लोगों को अच्छे से चीज़ें क्लियर हो रही होंगी। अगर आप लोग बस ये जो प्रीवियस ईयर की सीरीज है यही पढ़ के चले जाते हो, पूरे 20 के 20 क्वेश्चन आप सही करके आओगे। और बाकी जैसे ये सीरीज खत्म होती है, हम लोग पेडागोजी वाला जो सब्जेक्ट पेडागोजी आती है उसको पढ़ाएंगे आपको हम मैथ, मैथ और साइंस के, और जो मैथ के चैप्टर हैं वो मैराथन लेके हम ख़त्म कर देंगे, ठीक है। इसमें क्या कह रहा है कि यह उष्मा का अच्छा सुचालक है, ये क्वेश्चन ऊपर नीचे हो गया क्या, इसका क्वेश्चन कहाँ है? अच्छा अच्छा, इसमें कुछ अलग से कह रहा है इट इज़ ए गुड, यह उष्मा का अच्छा सुचालक होता है या खाद्य सामग्री, इसका क्वेश्चन कहाँ रहा है? अच्छा देखिए, इसका केवल ऑप्शन वाला पीडीएफ लग गई है। क्वेश्चन यहाँ पे लिखा हुआ था कि जो एल्युमिनियम फॉइल होता है उसका इस्तेमाल खाद्य परिरक्षण के लिए हम लोग यूज करते थे। एल्यूमिनियम आपने देखा होगा रोटी वगैरह जिसमें लपेटी जाती है तो एल्यूमिनियम की फाइल होती है। तो कह रहे थे कि क्वेश्चन ये लिखा था कि एल्यूमिनियम की फाइल का इस्तेमाल उसके कौन से गुण की वजह से करते हैं, तो वो गुण इस होता है, क्या होता है, आघात वर्धनी होता है, क्योंकि एल्युमिनियम को पीट पीट करके हमने पतली चादर बना ली, उसी में तो रोटी लपेटा जाता है ना, तो इसी गुण की वजह से इसका जो है उपयोग किया जाता है, ठीक है। ये क्वेश्चन ही हट गया है, क्वेश्चन लगा नहीं, शायद नीचे होगा कहीं, दिखा दूंगा अभी, ठीक है। इसमें क्या कह रहा है, हमारी मांसपेशियों में अनाक्सी श्वसन के फलस्वरूप निम्नलिखित में से कौन सा उत्पाद बनता है। देखिए जब हम लोग अनाक्सी श्वसन होता है, मतलब अगर हम लोग ज़्यादा भाग दौड़ कर लेते हैं तो हमारे शरीर में ऑक्सीजन की कमी से वजह से थकान फील होती है, हमारे पैर वैर में जकड़न आ जाती है। तो ये होता है क्या कि ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में लैक्टिक एसिड का जमा हो जाता है। तो यहाँ का करेक्ट आंसर जो हो जाएगा डी ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है ना। कह रहा है हमारी मांसपेशियों में अनाक्सी श्वसन के फलस्वरूप निम्नलिखित में से कौन सा उत्पाद बनता है, तो क्या बनता है, लैक्टिक एसिड बनता है। जब भी आपको लगे कि आप दौड़ रहे हैं और आप थक गए हैं तो इसका मतलब है कि आपके पैरों में लैक्टिक एसिड का जमा होने लगा है। ये हो गया आपका आंसर।
अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, देखिए सभी भौतिक परिवर्तन प्रतिवर्ती होते हैं। इसमें से पूछ रहा है कौन सा सही है। क्वेश्चन ऊपर लिखना था, एक लाइन का था, हमने उसको फोटो नहीं लिया था। उसमें कह रहा था कि इन दोनों कथनों में कौन सा सही है, ठीक है। क्या क्या कि पहला कथन है इसका कि सभी भौतिक परिवर्तन प्रतिवर्ती होते हैं, रिवर्सिबल होते हैं क्या? नहीं भैया, सारे भौतिक परिवर्तन रिवर्सिबल नहीं होते हैं। क्यों? क्योंकि देखिए कागज है, कागज को आपने फाड़ दिया, इसकी अवस्था परिवर्तन नहीं हुई है, लेकिन इसको आप वापस ऐसे ही अपने आप नहीं जुड़ सकता। जैसे पानी बर्फ बन गया, बर्फ से पानी हो जाता है, तो ये रिवर्सिबल और इरिवर्सिबल दोनों का गुण करता है, प्रतिवर्ती और अपरिवर्ती दोनों का गुण दिखाता है। तो इसने कहा है कि सभी भौतिक परिवर्तन प्रतिवर्ती होते हैं, तो ये गलत हो गया। बी कह रहा है कि सभी रासायनिक परिवर्तन अनुत्क्रमणीय होते हैं, तो ये बिल्कुल ही सही कह रखा है इसने, ठीक है ना। सभी रासायनिक परिवर्तन अनुत्क्रमणीय होते हैं, क्योंकि एक बार अगर खाना पक गया तो वो वापस अपनी अवस्था में नहीं आ पाता, तो केवल बी जो है ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं, आज का लास्ट क्वेश्चन। अच्छा देखिए ये क्वेश्चन यहाँ लगा हुआ है, एल्युमिनियम का कौन सा गुणधर्म की वजह से खाद्य सामग्री उसमें लपेटी जाती है, तो मैंने यहाँ इसका आंसर आप लोगों को बता दिया है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे था इसका हमने वो आ, क्या कहते हैं आघातवर्धनीयता की वजह से, ठीक है। तो ये आज के अपने लगभग 20 क्वेश्चन थे जिसका डिस्कशन हम लोगों ने कर लिया है। और इसी तरीके से हम अब हम लोग जल्दी से इसको ख़त्म करके जो मैथ के प्रीवियस ईयर हैं उनको डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो अगर आप लोग चैनल पे नए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you so much.